और बजट पर उद्द्योग जगत क्या क्या कहना आपको बताते हैं, उन्होंने स्वागत किया, कहा कि बजट दूर दरशी है, इसमें विक्सित भारत के लिए राज जिस्तर पर भी मजबूत फोकस किया गया, टैक्स लैब में कोई बदलाव नहीं किया गया, सभी लोग इसक कि टैक्स लैब में कोई बदलाव नहीं किया गया, बजट पर उद्द्योग जगत का कहना है कि बजट में विक्सित भारत के लिए राज जिस्तर पर भी मजबूत फोकस किया गया है, आएम एफ के कारेकारी निदेशक और भारत सरकार के पूर्व मुख्य आर्थिक सलाहका केवी सुब्रमन्यम ने कहा कि केंद्रिय अंत्रिम बजट बिल्कुल भी लुभाने वाला बजट नहीं है, उन्होंने कहा कि बजट दूरदर्शी है क्योंकि इसमें नवाचार और कैपेक्स के लिए कई एहम कदम उठाए गए हैं फिकी के अध्यक्ष अनीश शाह ने कहा कि बजट में विकास, कल्यानबाद और राज कोशिय को लेकर एक सशक्त सोच है उद्योग जगत का माना है कि कोविड युक्रेन रूस युद और इसराइल हमास संघर्ष जैसे मुश्किल वक्त में भी केंद्र सरकार ने अपनी नीतियों के साथ भारतिय अर्थ व्यवस्था ने काफी अच्छा प्रदर्शन किया है but for five point one percent is obviously a very significant step forward. But at the same time, not sacrificing the focus on growth. So the CapEx spend has increased by almost 11 percent, 11.1 percent which is also very good. So the continued focus on infrastructure growth takes place. The government has really focused on empowering women, poor youth and farmers. So that very appreciable. तमाम और कारोबारियों ने बजट को साहसी, समावेशी, व्यावहारिक करार दिया है और विदे ती स्केटर ले सेच्ट है और इसनान स्प्राइब करें ते उत्ट उस्यावन प्रणार में करने के दिए आरे देखाँ अश्या लॉट्ट सरिंदिंटर सेच्छाब करें। प्रश्वाइब अगेंस प्रश्विकल आपका इंपर इंपर इंपर्टाइश्मान कवरिज फर आंगनवारी वर्कर्श और आशा वर्कर्श इस अबिग मूव उद्योग जगत का कहना है कि यह बजट काफी विवेक पूर्ण है जो कि भारत के लिए मजबूत पत की नीव रखता है व्यूर रिपोर्ट डीरी न्यूस